एकाई आठ राजा का हिस्सा कहानी राजा भोज बड़े प्रजा वत्सल थे वे स्वयम राज्य में घूम घूम कर प्रजा की कटनाईयों को देखा करते थे और उन्हें यथा संभव दूर किया करते थे एक दिन राजा अपनी राणी के साथ रत पर सवार होकर राज्य का ब्रमन कर रहे थे वे राजधानी से बहुत दूर निकल गए उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल जोत रहा है मगर उसके हल में एक ही बैल है दूसरे बैल के स्थान पर उसकी स्तुरी हल खीच रही है राजा भूज ने रत रोका और किसान के पास जाकर कहा भले आदमी तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहीं स्तुरी को भी हल में जोता जाता है मेरा एक बैल मर गया है दूसरा बैल खरिदने के लिए मेरे पास धन नहीं है अगर खेत न जूता तो मैं खाओंगा क्या कहकर किसान पुनह अपने कार्य में लग गया उसे क्या पता था कि उससे बात करने वाला कौन है राजा ने कहा अरे भाई जरा सुनो तो जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो किसान ने कहा राजा भोज उसके साथ साथ चलने लगे अपने काम के प्रती किसान की लगन देख कर राजा भोज बहुत प्रभावित हुए वह बोले भले आदमी इस प्रकार तो तुम्हारी पतनी ठक जाएगी और ठकावट की वज़़ से कोई दूसरा कार्य भी नहीं कर सकेगी किसान बोला तुम फिर तुम ही बताओ मैं क्या करूँ राजा ने कहा तुम मेरे साथ चलो मैं अपना एक बैल तुम्हें दे देता हूँ मगर इतनी देर मुझे काम रोकना पड़ेगा तुम ही बैल ला दो किसान बोला अच्छा ऐसा करो तुम अपनी पतनी को रत के पास भेज़ दो वह मेरी पतनी से बैल ले आएगी तब तक मैं तुम्हारे हल में जूतूंगा राजा ने कहा किसान इस बात पर राजी हो गया राजा भोज हल में जुद गए और किसान की पतनी रत के पास चली गई उसने रानी को सारी बात बता दी रानी ने पूरी बात सुन कर कहा तुम्हारा बैल तो कमजोर होगा वह हमारे बैल का साथ नहीं दे सकेगा इसलिए तुम दोनों ही बैल ले जाओ किसान की पतनी दोनों बैल लेकर खेत पर पहुँचे किसान बहुत प्रसन्न हुआ राजा भोज ने कहा अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना कहकर राजा भोज ने उसे अपना परिचय दिया तो किसान बहुत शर्मिंदा हुआ उसने राजा से बार बार क्षमा मांगी राजा प्रसन्न होकर वापस चल दिये उस बार उस किसान के खेत में बहुत अच्छी फसल हुई उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा जब उसने देखा कि खेत के जितने हिस्से को राजा भोज ने जोता था उसमें मोती हुगे थे बाकी के हिस्से में उम्दा किस्म के गेहुं हुगे थे किसान बहुत प्रसन्न हुआ किसान ने सारे मोती खटे किये और राजा भोज के पास जा पहुँचा उसने सारे मोती राजा भोज के चरणों में रख दिये और राजा को सारा किसा कह सुनाया राजा ने कहा ये मोती तुम्हारे खेत में हो गए हैं इन पर तुम्हारा हक है इन्हें तुम ही अपने अधिकार में रखो नहीं माराज, यह आपके परिश्रम का प्रताप है, इसलिए मैं इन्हें नहीं ले जाओंगा मेरी प्रार्थना है कि आप इन्हें राजकोश में जमा कर लें और गरीबों की भलाई के लिए काम में ले किसान ने प्रार्थना की किसान की बात सुनकर राजा बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने मोती स्विकार कर लिये झाला है. झाल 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 राजा भोज बड़े प्रजावत सल थे विस्वयम राज्य में गूम गूम कर प्रजा की कठिनाईयों को देखा करते थे और उन्हें यथा संभव दूर किया करते थे एक दिन राजा अपनी राणी के साथ रत पर सवार होकर राज्य का ब्रहमर कर रहे थे वे राजधानी से बहुत दूर निकल गए उन्होंने देखा कि खेत में एक किसान हल जोत रहा है मगर उसके हल में एक ही बैल है दूसरे बैल किस्तान पर उसकी स्त्री हल खीच रही है राजा भोज ने रत रोका और किसान के पास गए भले आदनी तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहिं स्त्री को भी हल में जोता जाता है मेरा एक बैल मर गया है दूसरा बैल खरीदने के लिए मेरे पास दन नहीं है अगर खेत न जोता तो मैं खाऊंगा क्या किसान पुनह अपने कार्य में लग गया उसे क्या पता था कि उससे बात करने वाला कौन है अरे भाई जरा सुनो तो जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो राजा भोज उसके साथ साथ चलने लगे अपने काम के प्रती किसान की लगन देख कर राजा भोज बहुत प्रभावित हुए भले आदमी, इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी ठक जाएगी और ठकावट की वज़े से कोई दुसरा कार्य भी नहीं कर सकेगी तो फिर तुम ही बताओ, मैं क्या करूँ? तुम मेरे साथ चलो, मैं अपना एक बैल तुम्हें दे देता हूँ मगर इतनी देर मुझे काम रोकना पड़ेगा, तुम्हें बैल ला दो अच्छा ऐसा करो, तुम अपनी पत्नी को रत के पास भेज़ दो, वहां मेरी पत्नी से बैल लिया आएगी तब तक मैं तुम्हारे हल में जुतूँगा किसान इस बात पर राजी हो गया राजा भोज हल में जुत गये, और किसान की पत्नी रत के पास चली गई, उसने राणी को सारी बात बता दी तुम्हारा बैल तो कमजोर होगा, वह हमारे बैल का साथ नहीं दे सकेगा, इसलिए तुम दोनों ही बैल ले जाओ किसान की पत्नी दोनों बैल लेकर खेत पर पहुँचे, किसान बहुत प्रसन्न हुआ अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना राजा भोज ने उससे अपना परिचय दिया, तो किसान बहुत शर्मिंदा हुआ उसने राजा से बार बार क्षमा मांगी, राजा प्रसन्न होकर वापस चल दिये उस बार उस किसान के खेत में बहुत अच्छे फसल हुई उसके आश्चर का ठिकाना न रहा, जब उसने देखा कि खेत के जितने हिस्से को राजा भोज ने जोता था उसमें मोती उगे थे, बाकी के हिस्से में उम्दा किस्म के गेहुं उगे थे किसान बहुत प्रसन्न हुआ, किसान ने सारे मोती खटे किये और राजा भोज के पास जा पहुँचा उसने सारे मोती राजा भोज के चरणों में रख दिये और राजा को सारा किसा कह सुनाया ये मोती तुम्हारे खेत में हुगे हैं इन पर तुम्हारा हक है इन्हें तुम ही अपने अधिकार में रखो किसान की बात सुनकर राजा बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने मोती स्विकार कर लिए